Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइज अगर आप भी infosys के एससी रोल के कैंडिडेट हो और आपने 24 जुलाई को असेसमेंट दिया हुआ था, उसके बाद गाइज आपको ना ही रिजल्ट देखने को मिल रही थी, ना ही आपको ऑफर लेटर आ रहा था, तो गाइज उसको लेके infosys की तरफ से आप लोगों के लिए सबसे बिगेस्ट चेंज हुई है। और गाइज जितने भी रिमेनिंग कैंडिडेट हैं उनको दोबारा से प्री ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए मेल आना स्टार्ट हो चुका है, जिसके बारे में गाइज हम लोग इस वीडियो में डिटेल्स बात करने वाले हैं। और गाइज आपको मेल के थ्रू भी एक्सप्लेन करके वन बाय वन सब कुछ बताने वाला हूँ। साथ ही गाइज मैं बता दूं, क्या अगर आपको मेल आ रहे हैं या अगर आप कहीं और भी अपॉर्चुनिटी देख रहे हो तो क्या आपको infosys से मूव ऑन मूव ऑन करना चाहिए या अभी भी वेट करना चाहिए आपको infosys अपनी Onboarding. तो गाइज आपको सब कुछ इस वीडियो में डिटेल्स वन बाय वन करके बताने वाला हूँ। इसके अलावा गाइज आपको मैं बता दूं कि जो अगली जो Training होने जा रही है वो 26 अगस्त से स्टार्ट होने जा रही है, जिसके लिए आपको ज्वाइनिंग कंफर्मेशन 22 अगस्त तक बता देना है। इसके अलावा जो भी मेरे पास अपडेट है Infosys प्री ट्रेनिंग प्रोग्राम से रिलेटेड सब कुछ आपको गाइस इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो गाइस ये वीडियो आप लोग के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो अगर आपके मन में भी कोई डाउट होगा तो इस वीडियो को विदाउट स्किप एंड तक देखना, ताकि सारे डाउट्स गाइस आपके क्लियर हो जाए। उसके पहले गाइस अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो गाइज अगर आप भी infosys रोल के कैंडिडेट हो और गाइज आपने 24 जुलाई को असेसमेंट दिया हुआ था, उसके बाद अगर आप भी अपनी इंटरव्यू रिजल्ट के लिए वेट कर रहे थे तो गाइज फाइनली जितने भी कैंडिडेट थे जो वेट कर रहे थे उनके लिए दोबारा से प्री ट्रेनिंग मेल आना स्टार्ट हो चुका है। आपको मैं बता दूं कि ऐसे dse role के कैंडिडेट के साथ हुआ था जिनका एग्जाम क्लियर नहीं हुआ था, उनके पास अगेन से एक और चांस दिया गया था कि आप प्री ट्रेनिंग मेल के थ्रू फिर से आप Onboarding ले सकते हो। इसको देखते हुए गाइज मैं आपको सब कुछ डिटेल्स बताने वाला हूँ। आप लोग हेडिंग से भी गाइज देख सकते हो, Infosys SE candidate again receiving pre training mail 24 July assessment. इसके अलावा गाइज ये सबसे बिगेस्ट चेंज कही जा सकती है एससी रोल के कैंडिडेट के लिए, उनके के लिए गाइज एक तरह से बैड न्यूज भी कही जा सकती है, क्योंकि गाइज जितने भी कैंडिडेट जिनका एग्जाम पूरा अच्छे से गया था, जिनका दो कोड रन कर गया था, एमसीक्यू अच्छे गए थे, उनके पास भी गाइज इस टाइप के मेल देखने को मिल रहे हैं। लगभग गाइज सारे कैंडिडेट्स के पास इस टाइप के मेल आ रहे हैं। आप लोग मेल के थ्रू भी देख सकते हो Infosys virtual pre training program next step. और गाइज ये मैं आपको बता दूं कि 26 अगस्त से आपकी ये Training दोबारा से स्टार्ट होने जा रही है। इसके लिए गाइज आपको 22 अगस्त तक अपने सर्वे कर देना है। तो गाइज हम लोग डिटेल्स इस वीडियो में समझने वाले हैं कि किस लिए गाइज इस टाइप की चीज़ें हो रही हैं, क्या आपको अभी भी वेट करना चाहिए infosys Onboarding के लिए, Joining के लिए, या आपको मूव ऑन कर देना चाहिए। तो गाइज आप लोग यहाँ देख सकते हो जो कैंडिडेट्स के पास मेल आ रहा है Infosys virtual pre training program next step, इस नाम से गाइज आप लोग को मेल देखने को मिल रहा है। और गाइज ये दो बजे के बाद से मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट को पास मेल आना स्टार्ट हो चुका है। और लगभग गाइज जितने भी कैंडिडेट वेट कर रहे थे रिजल्ट के लिए उनके पास गाइज इस टाइप के मेल आ रहा है। मैंने गाइज आप लोग को बताया था कि न्यू एक अपडेट देखने को मिल सकती है आने वाले वीक तक। तो गाइज आप लोग के लिए सबसे बड़ी बैड न्यूज़ गाइज देखने को मिल रही है, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। और आप लोग जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका दो कोड रन कर गया था गाइज, जिनके एमसीक्यू हो गए थे, उनके पास भी देखने को मिल रहा है। तो गाइज अगर आपको भी आया होगा तो आप अकेले नहीं हो इसको लेके। आप लोगों को सबसे पहले मेल के थ्रू बताते हैं कि मेल में क्या क्या बताया गया है। Dear candidate, this is in furtherance to your discussion with Infosys limited, please see below the next step. इसमें गाइज पांच स्टेप बताए हुए हैं जिसको आपको फॉलो करना होगा, जो कि 26 अगस्त से आपकी Training स्टार्ट होने जा रही है। उसमें गाइज सबसे पहला जो पॉइंट है कि you will be required to start your virtual pre training for six weeks starting 26 August 2024। यानी कि सबसे पहले कि वर्चुअल Training आप लोग की चलने वाली है और ये Training जो होगी आपकी सिक्स वीक की होने वाली है। इसके अलावा गाइज मैं आपको बता दूं कि ये जो आपकी Training चलेगी ये आप इसमें सेल्फ लर्निंग प्रोग्राम होने वाली है, जिसमें सेल्फ लर्निंग मॉड्यूल ये प्रोवाइड करेंगे, जो कि एक एक्सेस देंगे, उसके थ्रू सारे कंटेंट को आप लोग पढ़ोगे, जो भी प्रोग्राम के लिए रिक्वायर्ड मॉड्यूल होगा वो आपको देखना होगा। साथ ही नेक्स्ट पॉइंट इन्होंने बोला हुआ है कि आपको फिर से इन पर्सन असेसमेंट के थ्रू फेस करना होगा, यानी कि आपको एग्जाम देना होगा। और गाइज ये आप वेरियस सिटीज में ये सेंटर प्रोवाइड करेंगे, वहां पे जाके आपको ऑफलाइन एग्जाम देना होगा। तो ये गाइज आप लोग के लिए सबसे बड़ी अपडेट Infosys ने भेजी हुई है आज के अपडेट के साथ देखें तो। इसके अलावा इन्होंने आगे बोला हुआ है कि अगर गाइज आप लोग कॉम्पिटेंसी असेसमेंट को पास करते हो तो आपको फिर से मैसूर में in person immersive training program के लिए बुलाएंगे। अगर आप नहीं क्लियर करते हो, अगर failure in the competency assessment will lead to deferment to your joining date, तो यानी कि आपको ज्वाइनिंग डेट को ये आगे एक्सटेंड कर देंगे। इसको लेकर गाइज आप लोग के मन में भी बहुत सारे डाउट हैं जिसको गाइज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले गाइज मैं आपको बता दूं अपडेट क्या क्या इन्होंने दिया हुआ है। सबसे पहले आपको 26 अगस्त से ये Training कराने जा रहे हैं। इसके लिए आपको वर्चुअल प्री Training होने वाली है और इसमें आपको मॉड्यूल प्रोवाइड करेंगे। जैसे मॉड्यूल होगा ये सेल्फ सेल्फ लर्निंग होने वाली है, आपको खुद ही पढ़ना होगा, जिसके लिए ये, ये एक्सेस प्रोवाइड करेंगे, वहां से आपको अपने प्रोग्राम के अकॉर्डिंग कंटेंट को लेना होगा। थर्ड पॉइंट इनकी गाइड आप लोगों को पता है कि इन पर्सन असेसमेंट के थ्रू आपको फेस करना होगा। इसके लिए डिफरेंट सिटीज ये प्रोवाइड करेंगे जहां से अपने कंफर्ट के हिसाब से सेंटर को चूज कर सकते हो। फोर्थ पॉइंट इन्होंने पास द कॉम्पिटेंसी असेसमेंट से रिलेटेड बताया है कि अगर पास करोगे तो आपको मैसूर बुलाएंगे इमर्सिव इन Training प्रोग्राम के लिए, अदरवाइज आपके जो ज्वाइनिंग डेट है उसको डिफरमेंट करने वाले हैं। ये सबसे बड़ी अपडेट गाइज इस मेल से निकल के आ रही है। इसके अलावा इन्होंने बोला हुआ है कि अगर गाइज आप लोग इंटरेस्टेड हो इस Training के लिए तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना है, जहां से आपको सर्वे करना है। सर्वे गाइज आपको 22 अगस्त से पहले कर देना है ताकि उनको कंफर्म हो जाए कि हाँ आपका जो डिसीजन है इस Training के लिए आप जा रहे हो। तो ये गाइज आप लोगों को करना है। इसके अलावा कोई भी डाउट है गाइज आप लोग इस मेल पे मेल कर सकते हो। 22 अगस्त को जब आप सर्वे करोगे 22 अगस्त से पहले कर देना। जब आप सर्वे के लिए लिंक ओपन करोगे तो गाइज आपको इस टाइप से दिखेगा, जहां पे गाइज अपना ईमेल आईडी देना होगा जो Infosys में यूज करते हो अपनी ईमेल आईडी वो यहाँ प्रोवाइड कर दोगे। साथ ही अगर आप इंटरेस्टेड हो तो एस करना, अगर इंटरेस्टेड नहीं हो तो यहाँ नो प्रोवाइड कर सकते हो। फिर आप सबमिट कर देना। जैसे गाइज आप सबमिट करोगे उसके बाद गाइज आप ऐसा देखने को मिल जाएगा, thank you for participating in the survey Infosys limited Infosys survey. इसके अलावा गाइज सबसे बड़ी अपडेट अब मैं बताऊंगा कि क्या आपको Infosys को लीव करना चाहिए या अभी भी वेट करना चाहिए। तो गाइज सबसे पहले मैं बता दूं कि आप लोग में से मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि गाइज दो साल से वेट कर रहे हैं और इनको अभी तक कोई भी ऑफर देखने को नहीं मिल रही है। अगर आपके ज़्यादा गैप हो जाते हैं तो दूसरी कंपनी भी गाइज आपको हायरिंग के लिए नहीं बैठने देंगी। इनकी जो एक क्राइटेरिया होता है कि अगर एक से दो साल के अंदर आपके गैप है, एजुकेशन गैप, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। लेकिन गाइज दो साल से ज़्यादा हो जाएगा तो गाइज आप लोग नहीं अप्लाई कर सकते हो किसी भी कंपनी में। बहुत रेयर कंपनी देखने को मिलेगी जहां आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि आप लोग अप्लाई करके उनके रिक्रूटमेंट प्रोसेस में बैठ सकते हो। दूसरी पॉइंट ये है कि देखो अगर आपके पास कोई भी अपॉर्चुनिटी है तो आप उसको देखो कि अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी है तो गाइज आप लोग जा सकते हो दूसरे कंपनी के लिए। अगर नहीं है तो गाइज आप लीव नहीं कर सकते इसको, क्योंकि अगर लीव करोगे तो गाइज आप प्रॉब्लम आ जाओगे। किसी भी कंपनी में अप्लाई करोगे तो बहुत मुश्किल है, बहुत रेयर है कि गाइज आपको दू-, कोई दूसरी कंपनी अपने रिक्रूटमेंट प्रोसेस में बैठने के मौका देगी और आप सिलेक्शन ले लोगे। ये सारे गाइज जो डिमेरिट हैं जो आपको सोचना होगा ताकि आपको आने वाले अपने करियर के बारे में गाइज खुद सोचना पड़ेगा आप तो, क्योंकि अगर आप वेट करते हो तो आपके पास अगर अच्छे फाइनेंशियल कंडीशन है तो भी आप लोग वेट कर सकते हो, अदरवाइज गाइज आपको कोई ना कोई तो रास्ता अपनाना ही पड़ेगा। अगर प्री Training के लिए जा भी रहे हो तो कोई भरोसा नहीं है कि क्या अगर आपने एग्जाम अच्छा नहीं किया तो आगे क्या करोगे, फिर आपको वेट करना होगा। ये सारे प्रॉब्लम है गाइज। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात बताऊं कि अगर यहाँ से आप क्लियर करके द-, जाते हो तो मैसूर में, मैसूर में गाइज इनकी टर्मिनेशन पॉलिसी होती है, अगर वहाँ नहीं क्लियर करोगे तो फिर वहाँ से डायरेक्ट आपको घर भेज देंगे। तो आप लोग एक बार समझ लेना, मैं इसलिए आप लोगों को सब कुछ डिटेल से बताया ताकि आपको सब कुछ समझ में आ सके। आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि बहुत ज़्यादा परेशान हैं इन सारी चीज़ों को लेकर, तो मैंने सोचा आप लोगों को क्यों ना बताया जाए कि क्या-क्या हो सकता है आगे की क्या अभी पॉसिबिलिटी देखने को मिल रही है। तो अगर आप लोग देखो इधर उधर कुछ करने से कुछ नहीं होने वाला है, आप लोग कहीं भी उठाओगे आवाज़ कुछ नहीं होगा, इनकी कोई फर्क नहीं पड़ने वाली है, तो खुद को अपने आप सोचना होगा। इसके अलावा if you have any query you can comment in the chat box. तो चलिए गाइस आपसे मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।